इस वीडियो में हम capital H और small h की पहचान सिखेंगे आप भी में साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए ये है capital H capital H और ये है small h small h ये क्या है capital H और ये क्या है small h h से बनता है hat hat यानि topi h hat hat यानि topi अब आप कोशिश कीजिए h से क्या बनता है h hat hat यानि topi बिल्कुल ठीक capital H capital H small h small h ये क्या है capital H ये क्या है small h h से बनता है hen hen यानि मुर्गी h hen hen यानि मुर्गी अब आप बताईए h से क्या बनता है h hen hen यानि मुर्गी बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक capital H capital H small h small h small h h यानि यानि घोड़ा सही capital H capital H small h small h small h h ये क्या है capital H ये क्या है small h h से बनता है house house यानि घर h house house यानि घर h से बनता है house house यानि घर बिल्कुल ठीक अब हम capital H और small h को लिखने का तरीका सीखते हैं capital H लिए सबसे उपर वाली line से तीसरी line तक लकीर लगाते हैं उसके बाद जरा फासले पर दाएं जानिब को इसी तरहा एक और लकीर पहली line से तीसरी line तक और अब दूसरी line पर दोनों लकीरों को आपस में मिला देना है 22 से दाएं जानिब को एक लकीर लगा कर मुकमल हो गया capital H small H लिए सबसे उपर वाली line से शुरू करेंगे और फिर सीधा तीसरी लकीर तक एक line लगानी है और बगाईर pencil उठाएं वापस दूसरी line तक आना है और यहां से फिर थोड़ी गुलाई देकर और सीधा नीचे यहां लाके रोक देंगे मुकमल हो गया small H capital H के लिए सबसे उपर वाली line से तीसरी line तक एक लकीर फिर थोड़ा फासले पर दाएं जानिब से एक और लकीर अब पहली दोनों लकीरों को दर्मयान से मिला देंगे बाएं से दाएं जानिब को capital H small H के लिए सबसे पहली line से तीसरी line तक एक लकीर बगाएर पैंसल को उठाए वापस उपर और दूसरी लकीर को टच करते वे सीधा नीचे यह है small H capital H के लिए पहली line से तीसरी line तक एक लकीर फिर थोड़े फासले पर एक और लकीर पहली दोनों लकीरों को दर्म्यान से मिला दिया capital H small H के लिए पहली line से तीसरी line तक सीधी लकीर फिर वापस दूसरी line तक और गुलाई दी और सीधा नीचे ले आए यहां लाके रोक दिया small H capital H के लिए सीधी line पहली line से तीसी line तक इसी तरह की एक और line इस तरह फासले पर और पहली दोनों लाइन को बिल्कुल दर्म्यान से मिला देना है capital H small H के लिए पहली से तीसी line तक एक लकीर बगएर पैंसल उठाए दूसरी line तक आना है गुलाई दी सीधा नीचे और यहां लाके रोक दिया small H capital H के लिए एक लकीर और फिर दूसरी लकीर दोनों को मिला दिया capital H small H के लिए यह एक लकीर और फिर थोड़ी गुलाई वापस नीचे small H चलिए अब आप कोशिश कीजिए कहां से शुरू करेंगे capital H के लिए सबसे उपर वाली line से और कहां तक जाना है तीसरी line तक अब दुबारा से क्या करना है उपर वाली line से शुरू करना है और फिर बिल्कुल पहले की तरह एक और सीधी line बना देनी है और अब क्या करेंगे पहली दोनों line को कहां से जोड़ेंगे बिल्कुल दर्मियान से और कहां से जाएंगे कहां तक 22 से दाएं जाने तक मुकमल हो गया यह क्या है capital H अब small h के लिए कहां से शुरू करेंगे सबसे उपर वाली line से और फिर कहां तक जाना है तीसरी line तक अब pencil उठानी है या नहीं नहीं उठानी बिल्कुल बगएर pencil उठाए कहां तक आना है दूसरी line तक और अब यहां से क्या करेंगे दाएं जानेब को गुलाई सी इस तरह से बनाएंगे और फिर सीधा नीचे तीसरी line पर लाकर रोक देना है यह क्या है small h बिल्कुल ठीक शाबाश अब आपने h से बनने वाली चीजों के नाम बताने हैं यह क्या है horse horse यानि घोड़ा यह क्या है house house यानि घर यह क्या है hat hat यानि टोपी और यह क्या है hen hen यानि मुरूजी बिल्कुल सही फिर से कोशिश कीजिए यह क्या है house house यानि घर यह क्या है horse horse यानि घोड़ा और यह क्या है hen hen यानि मुरूजी और यह क्या है hat है यानि टोपी शाबबाश एक मरतबा फिर कोशिश करते हैं यह क्या है hat है यानि टोपी और यह क्या है हेन हेन यानि मुर्गी यह क्या है horse यानि घोड़ा और यह क्या है house house यानि घर शाबबाश बिल्कुल ठीक अब आप इस वीडियो को बार बार रीप्ले करके इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश कीजिए इस तरह आप बहुत जल्द capital H और small h की पहचान सीख लेंगे